Let's balance this chemical equation. सबसे पहले हमारे पास क्या है, क्लोरीन है, देन उसके बाद क्या है, ऑक्सीजन, फिर यहाँ पे क्या है, हाइड्रोजन है, एंड लास्ट हमारे पास ऑक्सीजन है। तो एक बार हमने ऑक्सीजन लिखा, दोबारा नहीं लिखेंगे। यहाँ पे रिएक्टेंट के साइड में जितने एटम हैं एंड प्रोडक्ट के साइड में जितने एटम हैं, सबसे पहले आप उसको लिख लेंगे। तो यहाँ पे क्लोरीन कितना है, टू है, ऑक्सीजन यहाँ सेवन एंड यहाँ पे वन, तो आप क्या लिखेंगे, सेवन प्लस वन, टोटल कितना हो गया आपका एट। हाइड्रोजन कितना है, ओनली टू। अब हमें लिखना है product side, chlorine then oxygen and then hydrogen. यहाँ पे क्लोरीन ओनली वन है, ओके, ऑक्सीजन कितना है, फोर है, एंड हाइड्रोजन यहाँ पे कितना है, वन है। तो कोई भी चीज़ हमारी बैलेंस नहीं है, सबको हमें क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा। तो चलिए करते हैं। क्लोरीन यहाँ पे टू है, यहाँ वन है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे टू। तो जैसे यहाँ पे टू लिखेंगे सबका टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, हाइड्रोजन का भी, क्लोरीन का भी एंड ऑक्सीजन का भी। तो मल्टीप्लाई टू, टू मल्टीप्लाई टू कितना हो जाएगा, फोर टू जा एट, एंड मल्टीप्लाई टू ये कितना हो जाएगा, टू। तो क्लोरीन टू, क्लोरीन टू हमारा बैलेंस हो गया है, ऑक्सीजन एट, ऑक्सीजन एट ये भी बैलेंस हो गया है, हाइड्रोजन टू, हाइड्रोजन टू ये भी बैलेंस हो गया है। So this chemical equation is balanced.